नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप साफ़ा का मेरे घृट्ट चैनल जिसका नाम है रिव्वी गरो और मैं अंतर अपर फिर से आजउरों के सामने एक नेक प्रोड़क्त आप दोस्तों आज इस प्रोड़क्ट का मैं आपके समने दीवी देने जा रहा हुँ उसका नाम है पतंजली केश कांती अलोवेरा हेयर जल जिहां दोस्तों एक बार लगाल ही ओ just हमारा स्टार्ट हो जाता है इस समस्या से हर लड़का गुजरा हुआ है मैं भी समस्या से गुजरा हुआ हूँ तो इस वज़े से अगर हम आयरवेज से जुड़े रहे तो हमारे लिए अच्छा रहेगा क्योंकि हेर फॉल की प्रॉब्लम हमीशा होती है जब हम बजारू जो केमिकल्स वाले हेर जेल होते हैं अगर हम तो हमें नुकसान भुगतना पड़ता है फाइदा तो इसका होता ही है वह थोड़े समय के लिए फाइदा होता है तो ऐसे में दोस्तों पतंजली तवरा निकाला गया यह प्रोड़क्ट केशकांती अलोवेरा हेर जेल यह भी सेम काम करता है लेकिन आयरवेदिक होने और sé Smell के वजये से इसके जो side effect है वो कम होते है यह नहीं कह सकता मैं कि इसके side effect नहीं हो सकते इसमें भी कुछ chemicals एड किय रहे हैं मैं आपको ingredient बता हूं क्या yg deficंट है है इसमें मिंट नीम तूजी ये इसके चार मेंड इंग्रेटेंट है इसमें अलग से बेस्ट मेटीरियल जो है वह मैं आपको पता जाएता हूं कि इसमें एक्वा डी सोडियम इडी टीए प्रोपाइल केस्टर ओयल विटामिन ई को पॉलिमर सुगंदी द्रव्य पर्मिटिट कलर इसमें एड किये गए हैं और भी कुछ कैमिकल्स हैं वह इसमें एड किये गए हैं दोस्तों तो इस वज़े से यह आपको कुछ हद तक रहत दिला सकता है यह आयर्वेदिक है इस वज़े से इसके स बना सकते हैं अपने बालों पर इसकी कुछ मातर आपने हाथों पर लेकर आप अपने हाथों पर लेकर जैसे आप अपना स्टाइल बनाना चाहें अपने हेर का वैसे आप बना सकते हैं यह वैट लुक देता है आपको शाइनी एक लुक आपको मिलती है इसको लगाने के बा 60 ml और इसका प्राइज है 40 रुपीज चालीश रुपे का ये ट्यूब है और इसकी वॉल्यूम 60 ml है दोस्तों ये बैनिफिट इसका ये है कि आपके जो रफनेस होती है बालों की उसको ख़तम करने में आपकी मदद करता है साथ की साथ जो ड्राइनस होती है उसको भी दूर कर करने में आपकी मदद करता है ड्राइनस को दूर करके वैट लूक आपको देता है स्टाइलिश लूक एक आपको मिल जाती है इसकी मैं आपको इसका टेक्च्टर बतायता हूं कैसा है इसका फ्लेप्ट अडगकन है जिसको लीकिश होने को कोई खतरा नहीं रहता आप इसको ट्रेवल कर सकते हैं इसको ले जाकर अपने साथ इसको थोड़ा सा ही निकालोगा क्योंकि मैं अब जैल का इस्तिमाल बिल्कुल नहीं करता हूं यह देखे जैसी नॉर्मल जैल होती है वैसी ही इसकी टेक्च्टर है एंड ऐलोवेरा जैल जैसी होती है वैसा ही इसका कोई इसकी अलग से कोई मुझे खुश्पू या फिर कोई दुर्गंत इसमें से मुझे नहीं मिल रही काफी इजी है इसको लगाना क्योंकि पतला टेक्च्टर है इसका यह असानी से आपके बालो में बालो पर लग सकता है नुकसान इसके दोस्तों हो सकते हैं क्योंकि इसमें कैमिकल्स मिले हुए हैं हेर फॉल की प्रॉब्लम मैं यह नहीं कहता कि नहीं होगी बट कुछ हद तक रहत यह आपको दे सकती है अगर आप जैल का युजूस टेली करते हैं तो आपको कुछ हद तक यह रहत दे सकता है अगर आपको न है आंगर था सकता है लगाने के बाद भी तो इसको आप पार्टी के दौरान, किसी अक्वेशिन के दौरान इसको अप लगाएं तो सही रहेगा रोज इसको आप इस्तिमाल ला करें अगर आप इसका इस्तिमाल करते हैं तो आधने पॉब्लम निक्चित अगर आपकी इसी related कोई कोई कॉशन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट पूट कीजिए ताकि उसका रिप्लाइ में आपको दे सकूँ और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और खुश रहें आवाद रहें अपने घर के असवा सफाई रखें मैं तरून एक निया वीडियो एक निया प्रोडक्त लेकर आपके सामने फिर से आजिर होंगा तब तक के लिए चैहिन